हेलो एवरीवन, मैं वर्तिका स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो अभी फिर KVS ने एक official notice जारी कर दिया है। देखते हैं इस नोटिस में क्या कहा है उन्होंने। और काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिस है क्योंकि इसमें उन्होंने कट ऑफ को ऑफिशियल कट ऑफ जारी कर दी है, जो अभी PRT music का इंटरव्यू का रिजल्ट आया हुआ था। इंटरव्यू के लिए जो कॉल किए गए हैं बच्चे, कितने कट ऑफ पे उनको बुलाया गया है प्रिंसिपल के लिए और असिस्टेंट कमिश्नर के लिए। तीन पोस्ट के लिए उन्होंने कट ऑफ जारी कर दी है। तो अभी तक जो लग रहा था कि कट ऑफ नहीं देंगे, तो फाइनली ये क्लियर हो चुका है कि कट ऑफ भी देंगे। तो back to back KVS notice निकाल रहा है और फुली जल्दी ही अदर पोस्ट का भी रिजल्ट वो दे देगा। तो यहाँ पे प्रिंसिपल की कट ऑफ कितनी गई हुई है, तो 203 गई हुई है, वन ओबीसी की 189 गई हुई है, 187 गई हुई है, और ये तो प्रिंसिपल की है। अब मेन आ जाते हैं PRT music की, जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि PRT के कैंडिडेट बहुत सारे वेट कर रहे हैं अपने रिजल्ट का। तो PRT music का देखिए यूआर में 138 गया हुआ है, ओबीसी का 127 है और ईडब्ल्यूएस का 128 है, मतलब अप्रॉक्स लगभग लगभग सेम गया हुआ है। और एससी का भी सेम गया हुआ है। मतलब ऐसे ही देखा जाता था कि ओबीसी और एससी में थोड़ा सा डिफरेंस होता था कट ऑफ का, लेकिन एससी का भी लगभग आस ही पास गया है। एसटी का 107 है और ये PRT music की है। तो अब यहाँ से आप ये आ, आ, हम लोगों को ये लगेगा कि प्रा, प्राइमरी टीचर का भी ऐसे जाएगा, तो ऐसा नहीं है। पहली बात तो अब कई सारे फैक्टर जो है अफेक्ट करेंगे फाइनली जो प्राइमरी टीचर की जो वैकेंसी है या अदर जो पोस्ट है, क्योंकि यहाँ पे जो वैकेंसी पहली बात तो कम थी, 303 वैकेंसीज थी और 969 कैंडिडेट को बुलाया गया था, ठीक है, तो उसके हिसाब से बनी है। अब जो प्राइमरी टीचर की मैं बात करूँ जिनका अभी रिजल्ट बाकी है, वो उनमें 6000 प्लस वैकेंसीज़ हैं और उनमें नॉर्मलाइजेशन भी होगा। अभी कल ही एक नोटिस आया हुआ है जिसमें नॉर्मलाइजेशन को कह दिया इन्होंने, और परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन है तो नंबर बढ़ भी सकते हैं और घटने के भी चांस होते हैं, ठीक है। ऐसे रेलवेज़ में तो यही रहा है। अभी देखना यह है कि इनका ये कौन सा फॉर्मूला यूज़ करते हैं, क्या प्रोसीजर यूज़ करते हैं। तो ये प्राइमरी टीचर की बात रही। अब अदर पोस्ट जैसे टीजीटी पीजीटी, तो उनमें नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा। नॉर्मलाइजेशन किन पोस्ट के लिए होना है, केवल प्राइमरी जो PRT वाली पोस्ट है और JSA वाली है, जिनमें भी मल्टीपल शिफ्ट हुई है उनमें होगा, अदरवाइज़ नहीं होगा, ठीक है। तो जिनका जिस भी पोस्ट का हुआ है मल्टीपल शिफ्ट में, उनमें नॉर्मलाइजेशन को आप कह सकते हो। और अब बस यही है कि वेट कर सकते हैं हम लोग रिज़ल्ट का, और इनकी इतनी गई है तो अब ये सबके अंदर डर ही है कि हो सकता है कि प्राइमरी टीचर की भी, प्राइमरी टीचर्स की भी ऐसी ही जाए, लेकिन अब परसेंटाइल है तो ये भी हो सकता है कि कम नंबर वाले के ज़्यादा भी हो सकते हैं और ज़्यादा वाले के कम भी हो सकते हैं, कुछ कहा नहीं जा सकता। तो फाइनली बस यही नोटिस शेयर करनी थी आपसे, और ठीक है, अब आप तैयारी करते रहिए और अदर एग्ज़ाम की भी तैयारी करते रहिए और इंटरव्यू की भी तैयारी करते रहिए। So thank you.